नमस्कार, मैं रिया और आप देख रहे हैं Doctor Saheb. Doctor Saheb के आज के इस वीडियो में हमारे साथ मौजूद है बिहार की जानी मानी स्त्री रोग विशेषज्ञ डॉक्टर सारिका रॉय। तो डॉक्टर साहिबा, सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत स्वागत है। डॉक्टर साहिबा, PCOD एक ऐसी समस्या है जो हार्मोन्स की गड़बड़ी की वजह से होती है, लेकिन ख़राब लाइफस्टाइल लाइफस्टाइल में ही आ जाते हैं तो बहुत सारी जीवन शैली जो बदल रही है वो समस्या बढ़ा रही है। और महिलाओं में अगर बात करें तो कितना ज़्यादा है चांस है ये बढ़ने का, और साथ ही अगर हम बात करें कि किन महिलाओं को ज़्यादा खतरा है, कौन सी महिलाएं गलती करती हैं, उनके PCOD होने का ज़्यादा चांस है?
देखिए, PCOD can be hereditary है ना, अगर फैमिली हिस्ट्री में भी PCOD का प्रॉब्लम हो सकता है। बेसिकली PCOD क्या होता है? पॉलीसिस्टिक ओवरीज, ठीक है ना, पॉली मतलब ज़्यादा, तो ये औरतें यूजुअली बहुत ज़्यादा अंडे बनाती हैं, as a result of which कोई भी अंडा ढंग से फूट नहीं पाता है और बच्चा नहीं होता और मेंस भी ठीक टाइम पे नहीं होता है। पर ये बहुत डरने की चीज़ बिल्कुल नहीं है। बहुत लोगों को PCOD होता है, बहुत लोगों को, जैसे बहुत लोग नाटे होते हैं, बहुत लोग बहुत ज़्यादा लंबे होते हैं, तो इट इज़ अ कुदरत का एक डिसीजन है कि your hormones have to be like that. और इंसान कैसे कंट्रीब्यूट करता है उसमें कि अगर वो ओबिसिटी है, मतलब अगर मोटा हो जाए हो जाएंगे, और अगर ऑफ कोर्स डाइट अगर अच्छा नहीं हो तो पॉलीसिस्टिक ओवरीज को आप न्योता दे सकते हो। अगर आप उस थ्रेशोल्ड में, जैसे कि अगर uh, मेरी मेरी फैमिली हिस्ट्री है Diabetes की, तो आई मस्ट मेक श्योर कि मैं अपने खान पीन रहन सहन को ऐसा रखूं कि मैं Diabetes से बच के रहूं। उसी तरह से अगर PCOD का फैमिली हिस्ट्री है या you have a tendency to have a PCOD pattern का मेंस, तो आप अपने आप को थोड़ा सा टुवर्ड्स अंडर वेट ही रखेंगे, अपने डाइट पे ध्यान रखेंगे। ये बहुत हद तक PCOD में हेल्प करता है। परंतु ये ही एक मतलब अपने आप को डिप्रेशन में नहीं डाल देना, बाप रे मेरा वजन नहीं घटा, मेरा PCOD ठीक नहीं होगा। यू मस्ट ट्राई, वजन तो सबका नॉर्मल होना चाहिए, ठीक है ना, चाहे PCOD आपको हो या ना हो। और PCOD को लेके बिल्कुल बहुत चिंता नहीं करिए। एवरी डे हम लोग के क्लिनिक में बहुत सारी बेचारी लड़कियां आती हैं, उनको स्पेशली वो तो नहीं उतना दे तो वेरी हैप्पी कि मेरे को मेंस नहीं आ रहा दो दो तीन तीन महीना ऑफ कोर्स, बट मदर्स को एकदम टेंशन, बाप रे मेरी मेरी बेटी अब नॉर्मल है, कुछ तो मतलब कुछ करिए डॉक्टर, कुछ करिए, एकदम दे वांट कि मेंस एकदम सही टाइम पे ऑलवेज आए। It is not necessary. Mens को ठीक टाइम पे लाने के लिए हॉर्मोन्स देकर आप लड़की को और ज्यादा बर्बाद कर रहे हैं। तो आपको सबसे पहले बीमारी के बारे में जानकारी लीजिए। अगर आपकी मरीज, आपकी मद, बेटी को ओबिसिटी नहीं है और उसका मेंस अगर दो चार महीने पे आ रहा है तो लेट इट बी, ठीक है। नॉन हार्मोनल जो ट्रीटमेंट्स हैं, जैसे जो सिरप्स आते हैं आयुर्वेदिक, होम्योपैथिक, वो सब आप ट्राई कीजिए। आप, मेरा सजेशन रहेगा हार्मोन्स के चक्कर में न पड़े unless the girl gets married. जब शादी का बात होगा तो हम लोग शादी के छः महीना पहले से वी स्टार्ट गिविंग मेडिसिन ताकि लड़की का मेंस ठीक हो जाए, वो जब वो ससुराल में जाए तो वो अच्छे मेंस के साथ जाए, बिकॉज ससुराल में परफेक्ट बहू खोजते हैं।
तो और उसके बाद जाने के बाद जब आप मेडिसिन छोड़ दोगे तो हो सकता है स्पॉन्टेनियसली ऐसी लड़कियां कंसीव कर जाएं। इनफैक्ट ऐसी लड़कियां को जुड़वा होने के ज़्यादा चांसेस हैं, और यदि वो शादी के छः महीने साल भर में नहीं कंसीव करती है, there ample of medicine that can make her pregnant. तो आपकी बेटी को वो बीमार है वो वाला तगमा उसको मत दीजिए, मेंटली स्ट्रेस आउट मत कीजिए, दैट्स जस्ट हर, ठीक है। You must understand the disease.
जी, आपने बहुत सही कहा, क्योंकि बहुत बार देखा भी जाता है कि अगर PCOD हुआ है तो बहुत बार ये सवाल भी हो जाता है कि कहीं वो आगे चलकर प्रेग्नेंट हो सकती है या नहीं हो सकती है।
Pregnant, हाँ
ये घरेलू बातें जो है बहुत चलती हैं।
जी, एकदम आप लोग एकदम चिंता फ्री रहिए, it's not a big deal. Yes of course अगर मेंस बहुत जल्दी जल्दी आ रहा है, बहुत ज़्यादा मतलब लॉस ऑफ ब्लड ज़्यादा है, तो वो थोड़ा हेल्थ को असर डेफिनेटली करेगा ना, because you are losing blood, तो उसका इलाज ज़रूर हम लोग करेंगे।
मैम, इसमें एक चीज़ की अगर दवाई चल रहा है, आपने जैसे बताया कि नॉन हार्मोनल जो दवाइयाँ हैं वो चलाई जाती हैं, लेकिन अगर दवाई चल रही है, बहुत से लोग दवा चलने के बाद अगर मेंसेस ठीक हुए हैं तो छोड़ भी देती हैं महिलाएं, तो क्या अगर छोड़ दिया जाए दवाइयाँ तो फिर से कंटिन्यू हो सकता है?
जब तक जब तक दवाई चलती है तो मेंस बहुत परफेक्ट टाइम पे आएगा, उसके छोड़ने के बाद वो मेंस 90% ऑफ टाइम वापस अपनी औकात पे आता है, ठीक है।
जी
सो मेरा ये पूछना है पब्लिक से भी कि वो कुछ दिनों के लिए भी हम दवाई क्यों चलाएं, why give her hormones when you going to go back to square one, जब आपको वापस वही मेंस आपको मिलने वाला है।
जी।
ये कल्पना और ये सर्च छोड़ दीजिए कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई डॉक्टर छुपा होगा जो इस बीमारी को लुप्त कर देगा, एकदम भगा देगा मेरे शरीर से। No, you have to learn how to live with it. आपको इस बीमारी के साथ एक नॉर्मल औरत के जैसे कैसे रहना है वो सीखना है आपको।
तो शुक्रिया डॉक्टर साहिबा जो आपने PCOD के बारे में जानकारी साझा की है तमाम उन लड़कियों के लिए जो PCOD से जूझ रही हैं, और बहुत ये हैवी भी ले लिया जाता है कि बहुत बड़ी बीमारी हो गई है, प्रेगनेंसी में दिक्कत आएगी, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
नमस्ते।
तो आप डॉक्टर सारिका रॉय को सुन रहे थे, जिन्होंने पूरी जानकारी हमारे साथ PCOD के बारे में साझा की है। इस विषय में आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब कर ले, फेसबुक पेज को लाइक कर ले, साथ ही डॉक्टर साहब से आपके क्या सवाल है हमें कमेंट कर या मेल के माध्यम से बता सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया।